मौसम विभाग ने दक्षिनी प्रदेशों में चक्रवाती तूफान फणी के तांडव का अलर्ड जारी किया है मौसम विभाग के अनुसार हिंद महासागर और दक्षिनपूर बंगाल की खाड़ी में बना दबाओ वाला शेत्र उत्तर पश्रिमी की ओर बढ़ रहा है और जिससे अगले 24 घंटों के दुरान चक्रवाती तूफान का अनुमान लगाया जारा है और जिससे देखते हुए मच्छुआरों को समुद्र में नहीं जाने की हिदायत दे दी गई है शेत्री चक्रवात चेतावनी केंदर के निदेशक एस बालचंदरन ने बताया है कि फणी अगले 24 घंटों में एक प्रचंड चक्रवाती तूफान में तबदील हो जाएगा मौसम विभाग के मुताबिक तमिल नाडू और पुडुचेरी तटो कोमोरिन इलाके मननार की खाडी और केरल की तटो पर 30-40 किलोमेटर प्रती घंटे से 15 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ्तार से हवा चलेगी और अगले दो दिन में भूमद्दे रेखिये हिंदु महसागर और उससे सटे दक्षन पश्चिम बंगाल की खाडी में हवा की रफ्तार बढ़कर अधिक तम 145 किलोमेटर प्रती घंटे तक हो जाएगी और इन शेत्रों में समुद्र में काफी उची लहरे उठती देखी गई है जो की कहर बरपा सकती है कर दो को जो किलो है झाल सकता है झाल सकता है